नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ ENGINEERING, स्पेशली ENGINEERING के स्टूडेंट्स और साइंस के स्टूडेंट्स के लिए। उसमें कुछ कॉमर्स और आर्ट्स के भी स्टूडेंट का भी आएगा। ये है GATE 2023, GRADUATE APTITUDE TEST IN ENGINEERING। यह नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है जो प्राइमरली टेस्ट करता है engineering, technology, architecture, science, commerce, arts के कंप्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग की। GATE बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है। शहरी क्षेत्र में जो बच्चे हैं ENGINEERING वाले, उनको तो इसकी जानकारी काफ़ी हद तक है, लेकिन जो रूरल बेस्ड कैंडिडेट हैं उनको बहुत सी जानकारियाँ नहीं मिल पाती है, जिसके कारण वो GATE टू का जो भी एग्ज़ाम होता है वो उसमें अच्छी संख्या में नहीं भर पा रहे हैं। इसलिए अब शिक्षा मंत्रालय, भारत सरकार और साथ ही जो ऑर्गेनाइजिंग बॉडी है, कंडक्टिंग बॉडी है, उनका ये प्रयास है कि सेंटर्स वगैरह इस तरह से लगाए जाएं कि रूरल बेस्ड जो स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो भी इसकी ओर आकर्षित हों। सबसे पहले मैं ये बतला दूं कि GATE के लिए अप्लाई कौन कौन कर सकते हैं। तो उसमें है कि भारतीय नागरिक होना चाहिए और उसमें चर्चा अदर कंट्रीज़ की भी है। जब वेबसाइट पे जाके, जो ऑथराइज्ड साइट है, उस पर जाकर कैंडिडेट ज़रूर देख लेंगे सारी सूचनाओं को, चाहे वो सूचना एलिजिबिलिटी की हो, फ़ी की हो, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये सब डेट को और सारी प्रक्रिया कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, आगे बढ़ना है, ताकि कहीं कोई दिक्कत नहीं हो, ये अवश्य देखने की चीज़ है। इसमें जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन दिया गया है वो है कि कैंडिडेट्स को ग्रेजुएट होना चाहिए ENGINEERING अथवा टेक्नोलॉजी अथवा मास्टर्स डिग्री, मतलब हुआ कि डिग्री होना चाहिए ENGINEERING ऑब्लिक टेक्नोलॉजी अथवा मास्टर्स डिग्री होना चाहिए in any relevant science subjects. उसके बाद दिया है कि जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट जो प्री फाइनल में हैं या final year students of qualifying degree वाले जो हैं वो भी इसके लिए एलिजिबल है।
इसके अतिरिक्त कुछ फॉरेन डिग्रीज को भी दिया गया है, लेकिन उनका जो पढ़ाई का जो टेन्योर होना चाहिए वो एटलीस्ट थ्री इयर्स का होना चाहिए, इसमें एज लिमिट नहीं है। एलिजिबिलिटी में आप देख रहे हैं कि अंडरस्टैंडिंग में दिया है कि कॉमर्स, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स वगैरह, लेकिन एलिजिबिलिटी में आर्ट्स और कॉमर्स के स्टूडेंट्स नहीं है। इसका मतलब कि क्वेश्चंस ऐसे आते होंगे जिसमें कि वो ए, उसकी भी जांच होती होगी या सिलेबस ज़रूर पढ़ेंगे जो कैंडिडेट हैं INGENEERING वाले या साइंस वाले जो मास्टर डिग्री वाले हैं और INGENEERING वाले जो डिग्री वाले हैं। इसके अतिरिक्त मैं ये चर्चा करूं कि यह कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है और इस वर्ष इसका, इसको जो ऑर्गेनाइज कर रहा है वो आईआईटी कानपुर है और कंडक्ट करेगा Indian Institute of Science Bangalore और सात आईआईटी बॉम्बे, <coughs> दिल्ली, गुवाहाटी, कानपुर, खड़गपुर, मद्रास और रुड़की। ये Ministry of Education Government of India के बिहाफ में ये कार्य होगा। अब है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस GATE स्कोर का उपयोग किस किस चीज़ में होगा। तो इसका उपयोग जो है वो होगा एडमिशन एंड फाइनेंशियल असिस्टेंस। किसमें? पहला दिया है to masters program and direct doctoral program in engineering, technology, architecture, science, commerce and arts. Second दिया है doctoral programs in relevant branches of arts and science in the institution supported by Ministry of Education and other government agencies. तीसरा दिया है it is also used by some colleges and institutions for giving admission to students without Ministry of Education scholarship और असिस्टेंस। और चौथा है जो मैं देखता हूं कि बहुत कैंडिडेट जो GATE स्कोर वाले हैं वो इसके लिए बहुत उत्सुक रहते हैं और अप्लाई करते हैं। मेनी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो है इस GATE स्कोर का उपयोग करता है रिक्रूटमेंट में, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो वर्ष 2023 के लिए GATE का जो है प्रोग्रामिंग जो मैंने देखा वो है कि 30 अगस्त से रजिस्ट्रेशन शुरू होगा जो 30 सितंबर तक चलेगा और लेट फी के साथ ये 7 अक्टूबर 2022 तक होगा।
तीन जनवरी तेईस को एडमिट कार्ड जारी होगा और जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा वो चार, पाँच, ग्यारह और बारह फरवरी तेईस को होगा। इक्कीस फरवरी को आंसर की जारी होगा और 22 से 25 तक आपत्ति ली जाएगी कैंडिडेट से और 16 मार्च को रिजल्ट जारी होगा और 21 मार्च से स्कोर कार्ड साइट पे आ जाएगा। ये GATE बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है। जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं ज़रूर साइट पर ज़रूर देख लें सारी चीज़ को और इसमें निश्चित तौर पर अप्लाई करें। शहरी क्षेत्र के बच्चे तो अप्लाई कर रहे हैं, उनकी भी संख्या बढ़े और रूरल बेस्ड जो बच्चे हैं वो निश्चित तौर पर इसमें इंटरेस्ट लें, इसमें कैरियर बहुत आगे बढ़ना है। आपने इस वीडियो को देखा, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो निश्चित तौर पर लाइक करें, अपने कॉन्टैक्ट्स में शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं, धन्यवाद, जय हिंद।